Hello student, welcome to Swati's classes. आज हम देखेंगे nd standard का English unit 1 lesson number 1.2 activity time. तो इस लेसन में आपको एक एक्टिविटी दी है, तो देखेंगे कि एक्टिविटी आपको क्या दी है। तो यहाँ पे दिया है आपको फर्स्ट की फॉर्म पेयर्स, आपको पेयर फॉर्म करने हैं, एक आप और आपके साथ कोई भी आपका फ्रेंड आप ले सकते हो। इस तरीके से आप पेयर बनाओगे। सेकेंड है close your eyes, now one of you put your finger on any letter on the blue card. यहाँ पे देखिए आपको दिया है एक ब्लू कार्ड है और एक पिंक कार्ड है। तो आप और आपके फ्रेंड दोनों में से कोई भी एक क्या करेगा, जो ब्लू कार्ड दिया है उसके ऊपर फिंगर रखेगा एक लेटर के ऊपर। Now your partner will put the finger on any letter on the pink card. और आपका जो भी फ्रेंड है वो क्या करेगा कि पिंक कार्ड में जो भी लेटर्स दिए हैं ए ई आई ओ यू, ये वॉवल साउंड होते हैं और बाकी के जो लेटर्स है वो होते हैं कंसोनेंट। तो आपको क्या करना है, जो ब्लू, अ, कार्ड दिया है उसमें से एक लेटर लेना है और आपका जो भी पार्टनर होगा, आपका फ्रेंड, वो क्या करेगा, पिंक कलर का जो कार्ड है उसमें जो वॉवल साउंड दिए हैं उनमें से एक के ऊपर फिंगर रखेगा। ओपन योर आईज, और उसके बाद ये जो लेटर आप चूज़ करोगे तो ये आईज क्लोज करके आपको करने हैं। उसके बाद आप आईज क्लो-, अ, क्या करोगे, ओपन करोगे। Now each one of you has one letter of the alphabet, means आपके पास क्या होगा, एक अल्फ़ाबेट और आपके फ्रेंड के पास दूसरा अल्फ़ाबेट, मीन्स ऐसे एक एक लेटर आपके पास होंगे। Each pair has two letters, तो यहाँ पे आपने पेयर बनाई है दोनों की, तो आप दोनों के पास एक एक लेटर होगा। Write as many words as you can which have both the letters you pick. तो आपके पास जो दो लेटर्स है उनसे आपको क्या करने हैं, अलग-अलग वर्ड्स बनाने हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर यहाँ पे, अ, फर्स्ट जो भी है आप, आपने अगर सिलेक्ट किया एस को और आपके फ्रेंड ने सिलेक्ट किया आई को, तो इससे आप कौन सा वर्ड बना सकते हो, इज, आई एस इज बना सकते हो। देखिए यहाँ पे आपको पिक्चर में भी दिया है कि दो दो के पेयर्स यहाँ पे बैठे हुए हैं। तो फर्स्ट जो पेयर है उन्होंने बनाया है एस आई टी सीट। तो इस तरीके से आप क्या करोगे, एक ब्लू, अ, जो कार्ड है उसमें से एक लेटर लेना है, पिंक में से एक लेटर लेना है और कोई भी वर्ड आप बना सकते हो। और लेटर भी यहाँ पे आप कम ज़्यादा कर सकते हो, जैसे कि एफ आई एस एच लिया है मीन्स फिश है, is, goat, dog, frog, bat, tall, table, इस तरीके से लिए कोई भी वर्ड जो है उसके लिए वॉवल साउंड भी इंपॉर्टेंट होते हैं और कंसोनेंट भी। मीन्स आप यहाँ पे क्या करोगे, दोनों भी कार्ड में से एक एक लेटर आपको चूज़ करना है और उनसे अलग-अलग वर्ड्स आपको बनाने हैं। तो ये गेम आपके फ्रेंड्स के साथ भी आप खेल सकते हो और अगर फैमिली मेम्बर्स है तो उनके साथ भी खेल के आप क्या करोगे, अलग-अलग तरीके के वर्ड्स बना सकते हो। नेक्स्ट पेज पे आपको दिया है थिंक एंड आंसर। तो यहाँ पे आपको पिक्चर कौन सा दिख रहा है, एक क्लासरूम का पिक्चर है जिसमें स्टूडेंट्स है और टीचर भी है। देखेंगे हम यहाँ पे क्या दिया है। Teacher said good morning children, जैसे कि क्लास में आते ही टीचर क्या करते हैं, आपको गुड मॉर्निंग विश करते हैं। Children said good morning teacher. Teacher said what is your name. तो एक स्टूडेंट को उन्होंने क्या किया है, नाम पूछा है। तो Tejal said my name is Tejal. तो जो लड़की थी उसका नाम क्या था, तेजल।
Teacher said what is the first letter of your name, कि आपका जो नाम है उसका फर्स्ट लेटर क्या है। तो उसने आंसर क्या दिया है, टी। आपका भी जो भी नाम रहेगा उसमें आप देखोगे कि आपके नाम का फर्स्ट लेटर क्या है। Teacher said what is the last letter of your name, तो तेजल को ही पूछा है कि आपके नाम का लास्ट लेटर क्या है, तो क्या आएगा last letter, L. Teacher said how many letters are there in your name, तो तेजल इस नाम में कितने लेटर्स आते हैं, तो आप काउंट कर सकते हो कितने हैं, फाइव लेटर्स हैं। Teacher said tell any word that begins with the first letter of your name. First letter क्या आया था, टी, तो टी से स्टार्ट होने वाला कौन सा कोई वर्ड आपको पता है, तो उसने आंसर दिया टाइगर। तो यही एक्टिविटी आप आपके नाम के साथ कर सकते हो। आपका जो भी नाम है उसका फर्स्ट लेटर क्या है, लास्ट लेटर क्या है, आपके नाम में कितने लेटर्स आते हैं वो भी देख सकते हो, और जो स्टार्टिंग लेटर है उससे कौन सा नाम बनता है वो भी आप कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल के लिए आप अपने ही नाम को यूज़ कीजिए। तो इस तरीके से एक्टिविटीज़ दी है जिसमें आपको सिर्फ क्या करना होगा, आपके नाम के फर्स्ट लास्ट लेटर कितने लेटर्स है और फर्स्ट लेटर से बनने वाले नाम। और जो फर्स्ट एक्टिविटी हमने देखी उसमें तो कई सारे लेटर्स नाम जो है आप वर्ड्स जो है अलग-अलग तरीके से बना सकते हो। तो ये कुछ इस तरीके से एक्टिविटी आपको दी है। I hope आपको समझ में आई होगी और अच्छी लगी होगी। तो आपको वीडियो क्या करना है, लाइक करना है, आपके फ्रेंड्स के साथ शेयर करना है, और अगर चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब करना है।